सभी विद्यार्थियों का ऑनलाइन कक्षा में एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संविधान के मूल ढांचे की अवधारणा के संबंध में। भारत का संविधान विश्व का सर्वश्रेष्ठ संविधान है और प्रत्येक संविधान, चाहे वह किसी भी देश का क्यों ना हो, वो कुछ मूल अवधारणाओं पर आधारित होता है। संविधान जिन मूल अवधारणाओं पर आधारित होता है, उसे ही संविधान का मूल ढांचा कहा जाता है। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक महत्वपूर्ण निर्णय में ये कहा है कि भारत की संसद को संपूर्ण संविधान में संशोधन करने का अधिकार है, परंतु भारत की संसद संविधान के मूल ढांचे में संशोधन या परिवर्तन नहीं कर सकती। इस निर्णय के संदर्भ में मूल ढांचे की अवधारणा को समझना बहुत जरूरी हो जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि संसद संविधान में संशोधन करने का पूरा अधिकार रखती है, लेकिन संविधान का जो मूल ढांचा है, मूल ढांचा मतलब basic structure, उसमें संशोधन नहीं कर सकती। तो क्या है हमारे संविधान का मूल ढांचा या basic structure, उसे मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। मूल ढांचे के अंतर्गत वो अवधारणाएं आती हैं जिन पे पूरा संविधान टिका हुआ होता है, और भारत के संविधान के मूल ढांचे या basic structure में जो सबसे पहली बात है वो है लोकतंत्र, लोकतांत्रिक व्यवस्था। अर्थात भारत का संविधान लोकतंत्र की स्थापना करता है और संप्रभुता को भारत के नागरिकों में निहित करता है। अतः लोकतंत्र जो है वो सबसे पहले भारतीय संविधान का मूल आधार है, basic structure है, और इसे बदला नहीं जा सकता। अर्थात यदि कोई सरकार आए और वो ये सोचे कि लोकतंत्र के स्थान पर अधिनायक तंत्र या तानाशाही की स्थापना कर दे, तो वो ऐसा नहीं कर सकती। कोई संसद भी ऐसा संशोधन नहीं कर सकती, क्योंकि लोकतांत्रिक व्यवस्था हमारे संविधान के मूल ढांचे का प्राण है। लोकतंत्र के अतिरिक्त कुछ और भी अवधारणाएं हैं जो कि भारतीय संविधान की basic structure में आती हैं। इसमें दूसरा है समानता और स्वतंत्रता सहित नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार। हमारा संविधान समानता और स्वतंत्रता के आदर्शों पर आधारित है। जाति, धर्म, लिंग, हर प्रकार के भेदभावों का अंत करके प्रत्येक नागरिक को समानता और स्वतंत्रता का मूल अधिकार दिया गया है। तो समानता और स्वतंत्रता के आदर्श भी भारतीय संविधान के मूल ढांचे में आते हैं, अर्थात नागरिकों से उनकी समानता और स्वतंत्रता नहीं छीनी जा सकती।
लोकतंत्र, समानता और स्वतंत्रता के बाद जो अगली बात है मूल ढांचे में जो सम्मिलित है, वो है भारतीय संविधान का धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष स्वरूप। भारतीय संविधान धार्मिक समानता की भी और स्वतंत्रता की भी स्थापना करता है और भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनाता है। अर्थात भारत का अपना कोई राज्य धर्म नहीं है और भारत में सभी धर्मों के लोगों को अपने धर्म का शांतिपूर्वक पालन करने की स्वतंत्रता है। तो जो धर्मनिरपेक्ष ढांचा है, वो भी मूल ढांचा है और ना लोकतंत्र को, ना समानता स्वतंत्रता के आदर्श को और ना ही धर्मनिरपेक्षता को समाप्त किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त दो और बातें भी संविधान के मूल ढांचे में आती हैं। एक है भारतीय संविधान का संघात्मक स्वरूप, जो कि केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा करता है और राज्यों को एक अपना अलग अस्तित्व और महत्व प्रदान करता है। ये संघात्मक स्वरूप भी मूल ढांचे का एक अंग है। इसी तरह से एक और महत्वपूर्ण पहलू है भारत की संसदीय व्यवस्था। हमारे संविधान निर्माताओं ने जिस संसदीय व्यवस्था को अपनाया है, वो उत्तरदायित्व के गुण से परिपूर्ण है, जिसमें कि मंत्री परिषद को संसद के प्रति उत्तरदायी बनाया गया है। तो भारत की शासन प्रणाली का संसदीय स्वरूप भी संविधान की मूल अवधारणा में, मूल ढांचे में, basic structure में आता है। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था, संसदीय व्यवस्था, संघात्मक व्यवस्था, समानता और स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार और भारतीय संविधान का धर्मनिरपेक्ष स्वरूप, ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि भारतीय संविधान की आत्मा है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी इसमें सम्मिलित है। अतः संसद संपूर्ण संविधान में संशोधन कर सकती है, लेकिन इस मूल ढांचे को, इस basic structure को परिवर्तित नहीं कर सकती, क्योंकि इसी आधारभूत अवधारणाओं पर भारत का संविधान टिका हुआ है। आशा आपको समझ में आया होगा कि मूल ढांचे का क्या अर्थ है, संविधान के मूल ढांचे या basic structure से हम क्या समझते हैं, ये समझाने का मैंने आपको प्रयास किया। धन्यवाद।